भारत में चालक रहित कार का पहला परीक्षन एमिनाइटी परिसर में किया गया। परीक्षन के तहट बिना चालक वाली कार को छात्रों ने चलाया तथा आर्टिफिशिल इंटिलिजन्स के तहट अवरोध होने पर कार स्वत रुख गई। Microsoft Asia के अध्यक्ष एहमद मजहरी के सामने इसका पहला डेमो हुआ। जिसे किसी भी एलेक्ट्रिक वाहन में लगा कर उसे चालक रहित बनाया जा सकता है। चात्रों के दलने शोध और भारतिय परिवेश के अनुसार सडकों पर क्या वरोध आते हैं। इसके तहट एक प्रोग्राम लिखा और उसे अमल में लाए। तो इस कार पर मतलब काफी समय से हम काम कर रहे थे। 2018 में इसका सबसे नीव रखी गई थी इसके हमारे सीनियर के दौरा। हमारे सीनियर्स के दौरा इसकी नीव रखी गई थी। उस टाइम हमारे सीनियर्स थे भूवन सर उन्होंने या आइडिया 95 बैच को पिछ किया था। तो उस टाइम उन्होंने काफी दिल्चस्पी दिखाई थी और उन्होंने बोला कि हम इस मोहीम को सपोर्ट करना चाहेंगे। तो उसके बाद 2020 में इस पूरे प्रोजेक्ट की आइडिया प्रेजेंटेशन होई जिसके बाद हमको 12 लाग का M.E.U. साइन किया गया 95 बैच के साथ उन्होंने हमको 12 लाग की फंडिंग दिखाई। सिंसर और सौफ्ट्वेर कैमरों के जरिये पूरा प्रोग्राम लिखा गया और इसके बाद आज इसका परीक्षन किया गया। पूरा चात्रों के दल के उत्साह से ये दिखता है कि वो कितने आशावान है भविश्य के वाहन और भारत की उन्नती के लिए। ये संस्थान के लिए और इस प्रयागराज शहर के लिए और भारत के लिए ये बहुत ही गवर्व की बात है कि मोतिलाल नहरू राश्टी प्रोध्यों की संस्थान के चात्रों ने ड्राइवर्लेस कार बनाई इसका सक्सेस्पुल ट्रायल हुआ। फर्स्ट फेज में अभी काफी कुछ जितना टारगेट था सब अचीव कर लिया गया, सेकेंड फेज में कम्प्लीट टारगेट को अचीव करेंगे और ये आत्म निर्भर भारत की तरफ जो भारत सरकार, भार्मंत्री का प्रानमंत्री जी का आवान है उस पर हम लोग पू प्रिवेश तक्नीक के कारण ये तक्नीक काफी सस्ती होगी और लगबग तीन साल में सडग पर ये दिखने लगेगी और ये चलाने के लिए जो अभ्यान शुरू किया गया उसमें करें तीन साल का समय लगए और ये शुरुवात हुई हमारे प्रोफेसर समीर जी और जितिंदर जी जो मेकेनिकल इंजीन में काम करते हैं उनके आइडिया से और 19 स्टूइट्स की मदद से उन्होंने एक ऐसा कि हम ड्राइवर लेस कार बनाएं और इसको अर्टिफिस एंटिलिजन के साथ साथ जोड़ते हुए उसको ऐसी चीज में कि जो हिंदुस्तान की जो रोड है उस पे वो चल सके और इसके लिए उनका सहयोग मिला 96 बैच के जो अलमिनाई थे उनकी तरफ से 95 बैच के सारी 95 ब उस चिंजस की वज़े से आज जो हम देख रहे हैं एक ड्राइवर लेस कार बनके तयारती है इसका भविश यह रहता है कि फ्यूचर में जो हमारी जो ट्रांसपोर्ट विवस्ता है उसमें जो हम डिपेंडेंस रहता है ड्राइवरों का वो एक तो खत्म हो जाएका दूसर क्या इस तरीके की सड़के हैं सड़के का निर्मार हो रहा है आज ही मैंने एक रोड ट्रांसपोर्ट डिविजन के जो हेट थे उनसे बात की तो यह हुआ है कि जो सड़के जो बन रही है यह काईदे से बन रही है और इनका जो गुनवत्ता है वो पूरे वैस्यू कि इस त कीमत जो है इस समय ऐसी हजार डॉलर्स की ज्यादा है अगर हम यही सी तरह की कार हिंदुस्तान में अगर सस्ते बना दें जो कि सब लोग और यही उसका हमारा प्रयास पर इस पर प्रियास में निदुए इस पर लोग जो हम लोग का प्रोट्टाइप है उस तो बन गया है अब हम लोग को वेंचर कैपनिस की जुरूत पड़ेगी और कुछ और जो कंपनिया जो बसेस बनाती है उनसे बात करना पर तो इसमें